श्रीश बुद्धिश तेजस विभूतिश प्रतापिनी स्वाध्याय च महात्म्यम विपुलम प्रतिपश्यते। तो आप अपने धर्म का पालन या हम अपने धर्म का पालन करते हैं तो इससे बुद्धि बढ़ती है, लक्ष्मी बढ़ती है और इससे तेज और सबसे आनंद की बात है, इससे ऐश्वर्य बढ़ता है। ऐश्वर्य का मतलब है कि आने वाले समय में आपके बच्चे भी हैं, उनके पास भी कोई कमी नहीं रहती। आपके पास रुपया है, उनके पास सवा रुपया हो। आप एक धाम में जाते हैं, वो चार धाम में जाते हैं, जाएं। ये सब ये तब होता है जब हम अपने स्वधर्म का जब हम पालन करते हैं। अपने स्वधर्म में जीवन जीने की पूरी कोशिश कीजिए। हुत्वा चाहन वीनस्थम माहवाई प्रतिष्ठिताः अग्रभुज्या प्रसूतनाम श्रियाम ब्राह्मणानुकल्पितः। ग्रंथ में वर्णन किया गया है कि एक ऐसा सिर्फ ब्राह्मण है जो सबसे पहले भोजन करता है, नहीं तो ऐसा ग्रंथों में वर्णन है कि सबसे पहले भोजन बच्चों का होना चाहिए। घर में भी सबसे प्रथम भोजन है, वो महाभारत में वर्णन है, सबसे पहला भोजन है। ये आप ये नियम ले लें आप, जैसे घर में वृद्धि होती है, छोटे छोटे बच्चे हैं, सबसे पहले भोजन उन बच्चों का हो। लेकिन इसमें वर्णन है कि जैसे कोई विशेष पर्व है, संक्रांति है, अमावस्या है, पूर्णमासी है, श्राद्ध का दिन है, तो उसमें वर्णन किया गया है इसमें कि सिर्फ और सिर्फ एक ब्राह्मण ऐसा है जो बच्चों से भी पहले उसको भोजन कराया जाता है। इनके जिमाए बिना रसोई को जूठा माना जाता है। इसके जिमाए बिना ना देवता तृप्त होते हैं और न पूर्वज तृप्त होते हैं। विशेष समय पर इनको आप बुला करके इन्हें सबसे पहले भोजन कराएं, भोजन जिमाएं। सबसे पहले जहाँ बच्चों को जिमाने की बात कही है, लेकिन विशेष पर्व और तिथियों में इनको अग्रभोज्या वर्णन किया गया है। अग्रभोज्या प्रसूता नाम, जब कोई देवी बच्चे को जन्म देती है और जब उसका अब सोवड़ वगैरह वो सब पूरा हो जाता है, शुद्धि हो जाती है, और शुद्धि के तत्पश्चात घर में पहला भोजन ब्राह्मण को होना चाहिए। इससे जन्म लेने वाला बच्चा बहुत मेधावी होगा, यशस्वी होगा, बहुत ज्यादा प्रभावी होगा। ये उस ब्राह्मण की बात कही जा रही है जो दक्षिणा, जो दान लेने का जो अधिकारी है। श्रद्धया पर्या युक्ता हृदय निज्ञात लब्धया दमस्याध्ययनरता सर्वान कामाना प्राप्स्यतः। श्रद्धा से जो भी कोई आप, ये जरूरी नहीं आप छप्पन भोग ही जिमा रहे हैं, श्रद्धा से जो भी आप परोसते हैं, ब्राह्मण को जिमाते हैं, वो सीधा पितरों के और देवताओं के उदर में पहुंचता है। गणेश पुराण में लिखा है कि भगवान चार जगह से भोजन करते हैं। गरीब को जिमाया गया भगवान के पेट में जाता है, अग्नि में आहुति डाली गई भगवान के पेट में जाता है, और गौ माता को चंदिया दी गई वो भगवान के पेट में जाता है, और ब्राह्मण को भोजन कराया गया वह भी तत्काल ईश्वर के पेट में जाता है।
ये कोई बिल्कुल पक्षपात, मैं पक्षपात वाली तो बातें करता ही नहीं हूं, मैं मानवता की बात करता हूं। मैं ब्राह्मण को जाति से बाहर मानता हूं, हकीकत है। यदि ब्राह्मण जाति में होता तो मैं ब्राह्मण शब्द को जीव पर लेकर के ही नहीं आता। ब्राह्मण जाति में है ही नहीं, ये ब्राह्मण बाहर है। जैसे विष्णु शब्द व्यापकता में लिया गया है, उसी प्रकार से ब्राह्मण भी व्यापक शब्द है। ये किसी एक दायरे में बना नहीं है। जैसे ऊपर के धाम में देवता अपना काम कर रहे हैं, उसी प्रकार से मृत्यु लोक में स्वयं भगवान नारायण ही ब्राह्मण के रूप में प्रकट होकर के इस धरती के संचालन में लगे। नमो ब्रह्मण्य देवाय, आवाज कम है। नमो ब्रह्मण्य देवाय, आश्रम के यूट्यूब पर नमो ब्रह्मण्य देवाय गौ ब्राह्मण हिताय च जगद्विताय कृष्णाय गोविंदाय नमो नमः। जगत कल्याण के लिए स्वयं भगवान ही धरती पर ब्राह्मण बनकर इस सृष्टि को चलाने के लिए, इनको कुछ बताने के लिए वो स्वयं ही धरती पर चल करके आए हैं।